हेलो CA Foundation students, क्या हाल चाल है? सब बढ़िया? आपका Accounts का एग्ज़ाम है बच्चों अब अगला, ठीक है? तो तैयारी स्टार्ट करते हैं कि किस तरीके से स्केड्यूल होना चाहिए, क्योंकि टाइम बहुत कम है और आपको रिवीजन करनी है। थर्ड हमारा Accounts का अब एग्ज़ाम, इसको कैसे हम लोग प्रिपेयर करें सर, तो ये चीज़ दिमाग में आ रही होगी, इसलिए मैंने सोचा मैं क्यों ना कुछ स्केड्यूल बना दूं। पाँच से दस मिनट लूँगा सिर्फ मैक्सिमम। इस दस मिनट के अंदर मैं आपको स्केड्यूल बताता हूँ कि आपको इस पूरे ट्वेंटी फोर आवर्स के अंदर आपको क्या करना चाहिए, ठीक है। आपका नेक्स्ट डे दो बजे एग्ज़ाम है, थर्टीन्थ ऑफ दिसंबर को, तो हमें कैसे उसकी प्लानिंग करनी चाहिए, क्या हमें तैयारी करनी चाहिए, किन किन चीज़ चैप्टर्स पर हमें फोकस करना चाहिए, आओ ज़रा समझते हैं दोस्तों। सबसे पहले देखो हमारे वो चैप्टर्स जो आ, मैं समझता हूँ जिसके ऊपर एग्जामिनेशन में क्वेश्चन आना ही आना है। आप लोग, मैं मैं ये समझता हूँ कि पहले आप लोग कर चुके होंगे, क्योंकि रिविजन्स आप लोग पहले कर चुके थे जब लास्ट डेट पर ये पोस्टपोनमेंट आई थी कि CA फाउंडेशन का Accounts का एग्जाम पोस्टपोन हो गया, तो आ, आप लोग सब कुछ पढ़ चुके हो, बट स्टिल फिर भी बहुत सारे ऐसे इंपॉर्टेंट टॉपिक्स जहाँ पर आपको एक बारी ज़रूर उन चैप्टर्स को देखना चाहिए, थोड़ी देर लगाना चाहिए, फटाफट उसको रिवाइंड करना चाहिए। तो वो इंपॉर्टेंट चैप्टर्स मैं आप लोगों के सामने रख रहा हूँ। उन इंपॉर्टेंट चैप्टर्स को अगर आप पढ़ लो ना तो मेरे हिसाब से that is enough, ठीक है। और बाकी आप लोगों ने बहुत कुछ किया हुआ है। देखो सबसे इम्पॉर्टेंट जो एग्ज़ाम में एक क्वेश्चन आना ही आना है वो आना है बीआरएस का। नंबर दो rectification, number three final accounts. Final accounts की सिर्फ आपको ट्रीटमेंट एक बार रीड कर लेनी चाहिए कि एक बार ही सारे ट्रीटमेंट को रीड कर लो, दिमाग में रख लो कि हाँ क्या ट्रीटमेंट है। और फाइनल Accounts में जो ज़्यादा चांसेस हैं इस बार बच्चों फाइनल Accounts, वो एनपीओ का एग्जाम में क्वेश्चन आने का पूरा पूरा चांस है और बढ़िया क्वेश्चन आने का चांस है, तो अच्छे से तैयारी करना एक बारी उसकी सारी ट्रीटमेंट्स को, डोनेशंस वगैरह हर चीज़ पर क्या ट्रीटमेंट लिखी जाती है उसको एक बारी रीड जरूर करना चाहिए। इसके अलावा कंसाइनमेंट पे एक क्वेश्चन आना पक्का है, कंफर्म है, या तो कंसाइनमेंट अच्छे से ज़रूर रिवाइज करना। इन्वेंट्री में मुझे नहीं लगता आपको दोबारा पढ़ने की ज़रूरत है, फीफो लीफो आप लोगों ने अच्छे से किया ही होगा। आ, आप चाहो तो एक बारी वो क्वेश्चन ज़रूर ट्राई करो जहाँ पे बच्चा जनरली वो जो कैलकुलेशन करनी होती है, हमें क्लोजिंग स्टॉक फाइंड आउट करना होता है और उसमें सात दिन आठ दिन का गैप होता है। हम लोग इन्वेंट्री टेकिंग पहले कर चुके होते हैं और नहीं इन्वेंट्री टेकिंग बाद में करते हैं और वो सात दिन पहले जाना, सात आठ दिन पहले करना होता है। तो बेसिकली वो क्वेश्चंस जहाँ पर आपको इन्वेंट्री को स्टॉक टेकिंग होने के बाद इन्वेंट्री वैल्यूएशन में मैं ये कहूँगा आपको बस इन्वेंट्री वैल्यूएशन वाले चैप्टर के अंदर फीफो लीफो वेटेड एवरेज आप लोगों ने पहले भी बहुत प्रैक्टिस करी होगी, तो मुझे नहीं लगता आपको वो बात दोबारा फिर से करने की ज़रूरत है, क्योंकि उसके अंदर कुछ खास है नहीं। अगर आपको अच्छे से प्रैक्टिस की हुई है, एक बार ही बच्चे को प्रैक्टिस होता तो फिर बार बार करने की ज़रूरत नहीं पड़ती। कंसाइनमेंट में भी मैं सिर्फ आपको थ्योरी रिवाइज करने के लिए कह रहा हूँ, जो जो उसके अंदर लिखा हुआ है कि अब नॉर्मल लॉस की क्या ट्रीटमेंट होती है, नॉर्मल लॉस में क्या करते हैं, कंसाइनमेंट स्टॉक की वैल्यू कैसे फाइंड आउट करते हैं, ये मेजर मेजर पार्ट है। एक दो क्वेश्चंस आप पिछले एग्जामिनेशन क्वेश्चंस देख सकते हो, बस सिर्फ एक वो आइडिया ले सकते हो, उससे ज़्यादा आपके पास टाइम नहीं होगा। तो मेरे हिसाब से कंसाइनमेंट आप देख सकते हो। इन्वेंट्री में सिर्फ और सिर्फ स्टडी मैट के स्टडी मैट के जो पीछे बैक साइड पे जो क्वेश्चंस दिए हुए हैं ना, फीफो लीफो वेटेड एवरेज को छोड़ के एडजस्टेड सेलिंग प्राइस और वो जो लास्ट में इन्वेंट्री स्टॉक टेकिंग वाले क्वेश्चंस, वो ज़रूर करने चाहिए एक बारी, और क्योंकि वो एग्जामिनेशन पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट। बच्चों आ, मैं ये कहूँगा एक बारी आ, जो सेवेंथ जो मैं आपको यहाँ पर देना चाहता हूँ, आपको पार्टनरशिप अब दोबारा रिवाइज़ करने की कोई ज़रूरत नहीं है, पूरा रिवाइज़ करने की नहीं रिवाइज़, तो इसलिए सीधा सीधा आप बड़े बड़े क्वेश्चंस एक दो ज़रूर देख लेना, प्रैक्टिस करने की भी ज़रूरत नहीं है, सिर्फ देख लेना। स्टडी मैट के ही कुछ क्वेश्चंस देखो जो पीछे बैक साइड पे दिए हुए हैं, एडमिशन रिटायरमेंट के। पार्टनरशिप इंपॉर्टेंट ज़रूर है, एक क्वेश्चन पक्का आना है, बट अगेन दिक्कत ये है कि हमारे पास लिमिटेड टाइम है, हम रिवाइज कर नहीं सकते हैं। तो सर कितनी देर दें हम इसको, सिर्फ इस सिर्फ सिर्फ प्रैक्टिस ऑल ऑलमोस्ट कोशिश करनी है रिटायरमेंट, डेथ और एडमिशन के जो भी पीछे क्वेश्चंस दिए हुए हैं, बैक एक्सरसाइज क्वेश्चन जो जो पीछे स्टडी मैट के पीछे बैक एक्सरसाइज किया हुआ है क्वेश्चंस, वो सारे करने चाहिए, ठीक है। पार्टनरशिप में कंपनी Accounts की बात करूं, मैं फिर से बोलूंगा आपको अब वो रिवाइज करने की जरूरत नहीं है, आप लोग ट्वेल्थ में भी कर चुके हो बच्चों। तो कंपनी Accounts में भी आपको क्या करने की ज़रूरत है, सिर्फ और सिर्फ बैक एक्सरसाइज के प्रैक्टिस कर लो सारे क्वेश्चंस। और कंपनी Accounts के मेरे हिसाब से एग्जाम्पल्स भी अच्छे हैं, तो आप लोग एग्जाम्पल्स भी एक बार ही देख सकते हो। प्रैक्टिस कुछ नहीं करना, रिटर्न प्रैक्टिस आप कुछ नहीं कर सकते, सिर्फ देखना है, समझ में आ रहा है टिक मारो आगे बढ़ो, टिक मारो आगे बढ़ो, समझ में आया। इसके अलावा आपके जो पाँच पाँच नंबर चार चार नंबर के क्वेश्चंस आते हैं, जिसके ऊपर मैं उस टॉपिक के बारे में भी बता दूं, जो आपका जो चार से पाँच नंबर का क्वेश्चन आता है वो आता है आपके अकाउंट करंट और एवरेज ड्यू डेट पे आता है ना, एवरेज ड्यू डेट पर। बट अगेन अब आपके दिमाग में आएगा सर इसको भी करें पूरा, बट मैं ये कहूँगा एक बारी सिर्फ मेथड्स देख लो, मेथड्स के अंदर क्या लिखा है वो देख लो, सारे चैप्टर सारे चीज़ों को प्रैक्टिस आप कर नहीं सकते हो, ठीक है। सिर्फ एक बारी सारी चीज़ों को पढ़ लो, क्वेश्चंस को गो थ्रू कर लो, दिमाग में होना चाहिए कि क्या आता है क्या नहीं आता है, कैसे होता है।
और इसके अलावा एक चैप्टर बिल्स ऑफ एक्सचेंज होता है बच्चों, और भी चैप्टर्स हैं बट मैं सारे चैप्टर्स नहीं कह रहा हूँ। जनरल लेजर को तो छोड़ ही दो, ठीक है, वो सब चीज़ें अब आप करने का कोई फ़ायदा नहीं है, पहले आप कर ही चुके होगे। ये सारे चैप्टर्स आपको अभी आ, आ, एक बारी रिटर्न रिटर्न सॉरी ओरल एक बारी देख लेना चाहिए, सारी चीज़ों को एक बारी देख लेना, ट्रीटमेंट्स को देख लेना चाहिए। और सबसे इंपॉर्टेंट दोस्तों, सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, Accounts की थ्योरी। Accounts की थ्योरी वाले चैप्टर्स को मत छोड़ना बेटा जाते जाते, क्योंकि ये बहुत काम आने वाली है। तो मैं आपको अगर मैं एग्जैक्टली टाइम दूं तो बीआरएस में आपको मैक्सिमम आधा घंटा लगना चाहिए, रेक्टिफिकेशन में भी आपको आधा घंटा ही लगाना है, इससे ज़्यादा टाइम नहीं लगाना है। मतलब सिर्फ क्वेश्चंस प्रैक्टिस करने हैं जो आपको स्टडी मैट के अंदर दिए हुए हैं। फाइनल Accounts के अंदर आपको एक घंटा लग सकता है, क्योंकि उसके अंदर दो तरह के होते हैं, एक मैन्युफैक्चरिंग, नॉन मैन्युफैक्चरिंग, दोनों तरह के स्टडी मैट में जो क्वेश्चंस दिए हुए हैं वो आप लोग प्रैक्टिस कर सकते हो। एनपीओ के अंदर भी मैक्सिमम मैक्सिमम एक घंटा आपको ट्रीटमेंट पढ़नी है, पीछे वाले क्वेश्चंस एक आधे देखने हैं, दैट्स इट, इसको क्लोज कर दोगे। कंसाइनमेंट की थ्योरी में मुझे नहीं लगता आधे घंटे से ज़्यादा लगना चाहिए, तो आपको कंसाइनमेंट की थ्योरी में भी हाफ आवर से ज़्यादा नहीं लग सकता। इन्वेंट्री के अंदर मैंने आपको बताया ना, इन्वेंट्री के अंदर सिर्फ बैक साइड वाले वो जो स्टॉक टेकिंग वाले क्वेश्चंस हैं वही देखने हैं, तो इसमें भी आपको आधा घंटा से ज़्यादा स्पेंड नहीं करना। अगर आप चाहते हो सारा मैं कोर्स को रिवाइज करूँ, कॉन्फिडेंटली जाऊँ एग्जाम के अंदर, इसके लिए कह रहा हूँ। पार्टनरशिप के अंदर मैंने बताया सीधा बैक साइड के क्वेश्चंस उठाओ, रिवाइज नहीं करना, सब कुछ आता है आपको पहले से। आ, आपको मैक्सिमम टू मैक्सिमम इसके अंदर एक घंटा आपको दिया जाए, एक घंटे के अंदर हो जाना चाहिए पार्टनरशिप। कंपनी Accounts की अगर मैं बात करूं तो कंपनी Accounts के अंदर भी आपको इशू ऑफ शेयर्स हो गया, डिबेंचर्स हो गया, दोनों ही प्रैक्टिस करने वाले। इसमें शेयर्स इंपॉर्टेंट है, डिबेंचर्स के क्वेश्चन शेयर्स जैसे ही होते हैं तो ज़्यादा तो फ़र्क नहीं होता, बट डिबेंचर्स के अंदर एक जो सबसे अलग होता है वो डिस्काउंट और लॉस ऑन इशू का राइट ऑफ, मुझे लगता है वो भी आपको आता होगा। तो मैक्सिमम टू मैक्सिमम इसके अंदर भी टोटल एक घंटा आप लगा के चल सकते हो। अकाउंट करेंट की बात करें तो अकाउंट करेंट और एवरेज ड्यू डेट में दोनों में आपको सिर्फ आधा आधा घंटा भी अगर आप दे देते हो, that is more than enough. Accounts theory मैं चाहूँगा कि आप लोग अच्छे से ज़रूर पढ़ें, तो Accounts थ्योरी को एक बार ज़रूर अच्छे से रिवाइज करें। चैप्टर नंबर वन टू थ्री जो आपके स्टडी मैट के चैप्टर्स हैं, जो कि अकाउंटिंग स्टैंडर्ड प्रिंसिपल्स और अकाउंटिंग के आ, आ, के बारे में बात करता है, अकाउंटिंग एजम्पशंस, तो वो उन सब चीज़ों को आपको ज़रूर एक बार पढ़ना चाहिए। और लास्ट कंपनी Accounts की थ्योरी, पार्टनरशिप की थ्योरी, ये थ्योरी ऐसी है जो आपको मैं कई बार बोल चुका हूँ, आपको करना है। डिफरेंस बिटवीन, ठीक है, जो आपके स्टडी मैट के अंदर दिए हैं वो सारी चीज़ें आपको ये वाला कंप्लीट करना चाहिए। ये आपको मैक्सिमम दो घंटे में हो जाएगा। तो अगर मैं देखूं यहाँ पर आपके पास एक और एक, दो और तीन, चार, पाँच, छः, सात, और ये हो जाएगा नौ आवर्स, नाइन आवर्स, ठीक है। तो अगर बच्चों, अगर आप, मैं ये मान के चलूँ कि आप पाँच बजे छः बजे भी पढ़ने बैठते हो, सिक्स सिक्स ओ क्लॉक भी पढ़ने बैठते हो, तो आप शाम को आ, मतलब रात तक अगर आप कुछ चार घंटे भी लगाते हो, पाँच घंटे भी, फिर आप सुबह भी बैठते हो, तो आप लोग आराम से नाइन आवर्स कंप्लीट कर सकते हो। और और आए मैं मैं उम्मीद करता हूँ, क्योंकि मैंने बताया भी था बच्चों को कि M T P R T P पहले ही करके रखना, आप लोगों ने M T P R T P कर लिया होगा, मैं ये उम्मीद करता हूँ। M T P R T P अगर आपने कर लिया है बहुत अच्छे। और अगर आप लोग एक बारी M T P R T P पे भी एक घंटा मैक्सिमम लगा सकते हो, ठीक है, दस घंटे मैं ये कहूँगा, टोटल दस घंटे। रात को जितना पढ़ सकते हो पढ़ लो, सुबह सिर्फ कम ही टाइम होगा आपके पास, क्योंकि दो बजे आपका एग्ज़ाम होगा, तो आपको आप भी सेंटर के लिए शायद एक बजे निकल जाते होगे, इससे पहले ही निकल जाते होगे। और टेक्निकली देखा जाए तो आपके पास शायद सुबह के बारह बजे तक का ही टाइम हो, इनफैक्ट बारह बजे से भी नहीं, साढ़े ग्यारह बजे के बाद आप अपनी तैयारी स्टार्ट करनी स्टार्ट कर देते हो जाने के लिए। तो तीन चार इनफैक्ट तीन चार घंटे ही आप सुबह पढ़ सकते हो, तीन घंटे। और शाम को, रात को कोशिश करनी है कि छः बजे के बाद आप जितनी जल्दी बैठ जाओ उतना बेटर रहेगा आप लोगों के लिए। तो यही मेरा प्लान है बच्चों, कोशिश करना जल्दी ख़त्म करने की। और दस घंटे मैं दे रहा हूँ, दस घंटे जिसके अंदर अभी हो सकता है कि आप लोग दस घंटे पहले कर लो। टेन आवर्स का स्टडी प्लान आप लोगों के लिए एग्जाम्स के लिए। ऑल द बेस्ट गाइस, और अच्छा एग्जाम होगा, चिंता बिल्कुल भी नहीं करनी है। तैयारी आप लोगों ने पहले भी की हुई है, तो अगर आपको लगता है इनमें से कुछ ऐसे चैप्टर्स हैं जो आपको पहले से आते ही हैं, अच्छे से किए थे, तो इसलिए फिर उसको स्किप कर देना, तो आपके उतने आवर्स बच जाते हैं। M T P R T P पे फोकस कर लेना, ठीक है, total M T P R T P पे ज़्यादा फोकस करना, क्योंकि हो सकता है एग्जाम में सीधा M T P R T P में, ठीक है, डायरेक्ट क्वेश्चन, ठीक है। थैंक यू बच्चों, bye bye, all the best, all the best.